एक्सराइज 3.2 पहले कराने का मेरा ये मकसद है कि जैसे कि आपको डिफरिंशीट नहीं समझाता तो एक्सराइज चेप्टर 1 में इसके 3.1 में जो है बहुत डिफिकर्ट कुश्चन था तो मैंने सोचा कि मैं पहले आपको शॉर्ट करवा दूं समझा दू मैथर फिर हम लोग कुश्चन के तरफ चलेंगी ठीक है तो कुश्चन कुछ इस तरीके से है डिफरिंशीट दे फॉल्विंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स ठीक है हमने हमेशा डिफरिंशीट एक्स को ह भी करना होता है या एक्स के साथ जो वैलिऊ होती है वाियेबल तो ठीके तो कुश्चन भी मैं लिखती हूँ फिर आपको मैं बताती हूँ तो question कुछ यू लिखा है 9x की power 5 हमने इसी करना है differentiate जैसे के हमें required question दिया गया है ठीक है अब हम सबसे पहले Mathematic Rule solve दिखना है फिर हमने लिखना है let और differentiate में y के equal हम value को कर देते हैं ठीक है हमने y के equal value को कर दिया अब हम लिखेंगे differentiate में जड़ा short भी लिखना है आप भी short में लिखेंगे differentiate with respect to x हम ऐसे लिखते हैं in this short form ठीक है और फिर हम लिखेंगे dy by dx equal कर देंगे dy by dx और इस पूरी value को हम bracket हो लिखेंगे ये step कर देंगे ठीक है उसके बाद ये वाला तो dy by dx इतना जरूरी है इस question में कि इसके बगार आप कुछ नहीं कर सकते हैं इसको आप हम लिखा लिखेंगे ठीक है अब हम constant value के लिखेंगे जो आगे है 9 याद है जब हम limit लिखते थे तो ये भी कुछ limit type का question है ठीक है जैसे हम limit लेके फिर value फिर limit लेके फिर value लेके तो इसका भी ऐसे है dy by dx equals to 9 dy by dx equals to कर देंगे हम इसे x की power 5 की ठीक है यहाँ तक समझा कि आपको अब आगे चलते हैं ये वाला मैंने आपको कहा है कि ऐसे ही आपने लिखना है dy by dx equals to हमने कर दिया 9 अब आगे की कहानी मैं आपको बताती हूँ कि जो x के ओपर power है ना वो power multiply by constant हो जाएगी ठीक है और ये वाली जो power होगी ना x के ओपर power जो जाएग उस में से 1 माइनस हो जाएगा 5 में से माइनस हम 1 करें ठीक है तो हमारे पास dy by dx equals to y जाएगा multiply कर किया गया 45 और x 5 में से 1 गया तो आगया 4 ये इसका answer है ठीक है वो जोटा देख रहा था मगर फिर भी 5 6 steps में हुआ 6 steps में है इसका answer ठीक है तो जितने ज़्यता steps करेंगे उतना ही आप आप अच्छा impression करेंगा mathematical rule है इससे जरूर follow करना ठीक है इससे related और भी आगे बहुत से questions है hopefully कि आप उसे try कीजिएगा ठीक है फिर इसका जो basic है वो मैं आपको कराऊंगी ये तो हम इने आपको basic कराए फिर जो आगे further इसकी questions है जिसके दो दो पार्ट बहुत लंबे-लंबे questions होते हैं तो वो भी मैं आपको जरूर कराऊंगी पहले आप इसको समझे इसको try कीजिए मैं आपको एक homework देए देती हूँ कि आप इसे कीजिएगा ठीके as a assignment आप जरूर attempt कीजिए करो ताकि आपको समझ आए ठीके इस related question मैं आपको कुछ दे जेती हूँ जैसे y equals to 7 upon 9 बिल्कुल ऐसे होगा x की power 25 का याद है याद पर जहाँ लेती है तो समय आपको लेती है ठीके और पहला तो यह हो गया दूसरा एक और आपको ले लेती है क्योंकि जितनी practice आप करो कि उतना आपके ले इच्छा होगा तो 50 x minus 3 upon 2 ठीके यह आपने करना है कि आपके assignment इसे करो और जिसे यह समझना है मुझसे पूछन ठीके ताके मैं इस related question आपको करूँ मुझसे जरूर पूछना और इनको जरूर राटमिट करना ठीके और जो मेरे चैनल पर नए है kindly मेरे चैनल को subscribe कीजिए विडियो को like कीजिए share कीजिए और मेरा one key kindly complete कीजिए और तो जोश्ट है जए जएदा कीजिए आज जए हैं आपके लाइफ टूर पूछना अपको दिए आपके बसरापने कीजिए क्योड़ आए आपके लाइफ आपके लाइब क्योंदा आपके हैं आपके लाइब क्योंदा